आज का जो हमारा टास्क है वो है कि sentiment analysis करनी है हमने उर्दू की sentences पर हमें उर्दू के sentences given होंगे हमने यह पता लगाना है कि आया कि जो sentence का है वो negative का है means किसे money feel बॉला है या positive का है या neutral है तो इसमें हम जो steps follow करेंगे करेंगे यहां पर यह है कि हम upload करेंगे data clean करेंगे tokenize करेंगे limitization stemming करेंगे logistic regression फिर model लगाएंगे वह कौन सी technique यूज करते हुए backup words के ठीक है फिर हम logistic regression model apply करेंगे आपने data को tfidf vectorizer के बाद ठीक है उसको convert करने के बार अपने data को ठीक है यह है हमारा data यह जो data है इसमें sentences है एक वीचे sentences का है और दूसरा labels का one two three whatever जो लिखा होगा है जो one है वो positive को describe करता है अब हमने data के पर sentiment analysis परफार्म करना है क्या है कि यह sentence लिखा हुआ है कि यह positive है negative है यह neutral है इसको check करना है and so on अब चलते हैं हम अपने code की तरफ यह है हमारा code इस code में सबसे पहले मैंने libraries को import किया वह जो मुझे चाहिए तो इसमें जो पहली library के है वो नमपाई है जिससे हम erase को deal करते हैं इसके बाद panda है जिससे हम file को upload करेंगे इसके बाद हमारे पास nltk है nltk library होती है natural processing natural language processing इस library के आंदर हम यह करते हैं कि हम जो sentences होते हैं या paragraph होते हैं इनको हम हम tokenize करते हैं Lematization करते हैं Stemming performing perform करते हैं या paragraph को sentence में convert करते हैं पिस sentence को words में convert करते हैं इस NLTK चाहीं होते हैं इसके बाद map plot के visualization के लिए इसके बाद काऊंध अप्टरआजर, जो बेकर वर्प Means कै rex क्षेंस, यह है उसके बाद फीचर एक्सम्स दे Wa sup. ऐसके बाद के लिए यहां प्लाइट है在 Wadomharic, च्चेलान उसके बाद यहाँ इसमें थो इसमें पड़ इमें Doesekakround data को बेप्सटे को है Pd ki library, Pandai's ki library use करते हो एं और ये Excel Xlx की format में था तो लहादा read Excel करेंगे मैंने यहांसे data read किया अब उस data में से मैंने जो भी null row थी वो साथ remove करके तो जितनी भी null rows होंगी इस data के नदर remove हो जाएंगी उसके बाद मैंने shape को या print करवा ये हमारी shape के है इसके बाद मैंने कुछ देटा जो कहा है पहले पहले चार फांस लायंस के बोह ने यहां प्रिंट कर वाई अब देख सेते हैं महार इस तरह से है कि यह रहो जो कि अगल डेबल कि वहाना है अब हमने टेक्स को प्रिप्रोसेस करने हैं, प्रिप्रोसेसिंग कहते हैं कि मॉडल लगाने से पहले आउट डेटा पे जो प्रोसेसिंग करते हैं, ठीक है, प्रिप्रोसेसिंग में आता है कि जो रॉड़ डेटा है उसको क्लीन करना होता है, स्टमिंग प्रफॉर्म करना होत अगर मैं यहां पर labels मैंने एक और टीके से भी यहां पर शोकी हूँ जो के easy matter है यह है कि Urdu labels उर्दू के जो documents के मेरा मैंने store कवाया है यह है उर्दू labels इसके अंदर जो label है labels के नाम से उसको मैंने value count का function लगाया उस पर value count का function मुझे जो output देगा वो इस तरह से होगा कि वो यह कह रहा है कि आपके label 1 है वो 499 है label 3 है वो 354 है और इस तरह 2 जो है 191 इस तरह 4 भी इस तरह तो इसने मुझे बता दिया कि जो labels के उनके तादाद कितनी है अब हम मैंने इस में जो है data clean करने है तो इस में से जो raw data है वो भी urls होगया numbers emails होगया इस अब delete करने stopping work में भी यहां पर performing कर रहा तो कि मैंने यह report comment किया हो है तो अब मैंने सिर्फ simple data को यहां पर clean कर रहा हूँ clean के लिए मैंने यहां पर function बनाए जिसका नाम पहर removing unwanted data इसके अंदर मैं इसको sentences दोंगा one by one sentences देता चाहूंगा तो एक sentence जब जैसे यहां पर आएगा तो उस से URL remove होगा इसी तरह जो भी unwanted special characters के strings के जो भी है वो यहां पर remove हो जाएगी उस text में से जब उसमें से remove हो जाएगी तो वही sentence आप यहां पर आएगा यहां पर तो यहां पर जब वो आएगा तो उसको हम tokenize कर देंगे उस sentence को हम tokenize कर देंगे किस तरह से NLTK लाइबरी यूज करेंगे NLTK अब यह NLTK के building function है जिसका नाम है word fund tokenizer ठीक है उसको dot हम dot tokenize करके वो ही अपने sentence देंगे इसके अंदर तो वो जितना है पुरा sentence है उसको tokenize करतेगा अच्छे आपर tokenize से मुराद किया है यहां पर किसी image है यहां पर इसके अंदर एक text एक sentence लिखा हुआ एक cat sat on the mat okay tokenization जब इसके परफॉर्म होगी sentence पर तो क्या होगा कि यह sentence कि इसके हर एक इलपास अलग अलग हो जाएगा और एक list में इस्टो हो जाएगा दी अलग हो गया cat अलग हो गया sat अलग हो गया on the mat सब अलग हो जाएगे तो sentence पर जब tokenization अप्लाई कि होता है tokens means token tokens बनाना words बनाना च्रीक है tokenization इसे कहते हैं अलग हो जाएगे मेरे पास एक list शो हो जाएगी जिसके अंदर उस sentence के हरे किलपास्ट हो जाएगा अब यहां पर यह वाली लाइपर इन आपिट इंपोर्ड के उर्दु खैके कि मेरा सुछ डेटा है वह उर्दु की पॉर्मिट में और्दु के sentences के उर्दु के words से है अब English के इंगलिश की data में इस English sentences पे अगर हम प्र पोससिंग अप्लाई करनी हो अब पर स्टॉपिंग words रिमोट करने और लामटाइजेशंग करनी हो तो उसके लिए NLTK है लेकिन NLTK इंगलिश पे काम नहीं करती एर्र देती है उसके लिए building libraries या data बना ही नहीं है जहाँ बजाए NLTK के मैं यहां पे उर्दु hack यूज करूंगा तो उर्दु hack से हम वो सारे काम करेंगे जो NLTK से हम उर्दु डेता पर नहीं कर सकते हैं तो जब मैंने यहां पे data सारे इसमें से रिमोट की जो अन्वांटिट थी इलफाज को टोकनाइज कर दिया तो वह वार्द की फार्म में हो जाएगा और जो लिस्ट है वार्द की वह मुझे रिटर्ण को जाएगी अब मैं इस function को call करूंगा है यहां पर यह मैं इस function को call करो तो साथ मैं उसको मैं sentence दे रहाँ इसमें मैंने useCAM map का function यह जो map का function है, मैंने इस map के function के अंतर, यह जो function का नाम लिखा है मैंने यहाँ पर, उस साथ में comma डालके, उद्धू doc.sentence का जो एक feature का complete sentence का था, वो मैं इसको किया हूँ. अच्छो, map का function है, map का function यह करता है, map का function इन्पुट में दो चीज़े लेता है, एक वो function का नाम लेता है, और दूसरा वो यह लेता है कि जो आप data send करना चाहरे हैं, उसके अंदर function के अंदर वो यहाँ पर आप लिखेंगे, map का function यह करता है कि वो एक ही दफा पूरा data लेता है आपसे, means उसमें मुझसे सारे के सारे 1200 sentence ले लिए, ठाक है, वो यह करेगा कि वो जो यह function है ना इसमें, जो मैंने define किया हूँ, उसमें वो एक-एक sentence डालता जाएगा, एक-एक sentence देता जाएगा, यहां से वो एक sentence forward करेगा, यहां पर यहां पर इसके जो है टक्स में, एक sentence देख, उस पर processing apply करेगा, और return करेगा एक ही sentence का जो भी output आएगी, वो यहां पर return करेगा, ठीक है, यहां पर return आ जाएगी वहां पर, फिर वो जो होगा हम उसको list की form में convert करेंगे, और store कर देंगे, ठीक है, अच्छा यह store वहीं पर होगा, जहां से हमने इसको उठाया था, जहां से हमने इसको उठाय जाया था, यह जाकर वहीं पर store होगा, ठीक है, फिर इसी तरह दूसरा sentence यहां से जाएगा, वो भी वो यहां से जाएगा, प्रोसेस होगा, और return होकर यहां पर आएगा, और वहीं पर जाकर store हो जाएगा, तो कि मैं यहां ते अर्दू डॉक, डाट, एक में नया column बना रहा लेकिन यह उसी location पर जाकर store हो जाएगा, यही sentence, ठीक है, तो मैं एक एक sentence जाएगा function में, और return होकर वापस store हो जाएगा, और मैं यहां पर नया column बनाएगा, नया feature बनाएगा, अगर मैं इसकी जगह पर इसी का अपना sentence, यह sentences बोला यही रखते हो, तो वह उसको replace कर देगा, जहां से वह, जहां पर original था हो, उसको replace करके, यहां पर token store हो जाएगा, तो यह है, मैं यहां पर show किया हो, ठीक है, complete processing के बाद, जब यह सारी processing perform हो गई, तो उसके बाद मैं यह data show किया, अब यह है, यहां से हम समझेंगे, वह यह है, कि यह sentence है, ठीक है, sentence मैंने उसको पहला sentence इस function को, यह sentence के पहल जाएगा, processing comply करेगा, tokenize करके, जब मुझे return करेगा, तो मैंने उसी के बराबर में एक नया column बनाया, ठीक है, और यह sentence मैंने बेजा था, और return में मुझे यह मिला, ठीक है, क्योंकि मैंने यहां पर store कर दिया, मैं इसको यहां पर store कर सकता था, यहां पर store तो यह इसके जहाएपर replace हो जाता, इसके जहाएपर यह चीज़ आ जाता, इसके जहाएपर यह चीज़ आ जाता, but मैंने original data वहीं पर रखा, यह चैक हूँ नहीं ने अगार बना देंगा तो फिर वहीं पर store कर देते हैं, तो अब यह देखिए, tokenize की form है, यह लिखा हुआ ह तो यह tokens होगी, words होगी, separate token होगी, हमने limitization अब अब limitization कहते हैं, अब limitization कहते हैं किसका, अब यह चीज़, limitization होता है, जो इल्फाज, जो भी आप उसको दें, limitization टक्नीक को, तो वो आपको output में, output में उसका root word देगी, ठीक है, root word देगी, इसके साथ, root word भी देगी, उससाथ में वो उर्फाज देगी, means, जो के sentence के इतबार से, या context के इतबार से होगा, for example, इसी में से नहीं जाए कि मैं, अजर मैं उसको playing word दूंगा, playing word, तो मुझे playing का root word output में देग to describe करना, तो बजाए, ये जो है, output में हमें क्या देगा, play देगा, simple, अगर मैं place करूं, तो वो भी मुझे उसका root word देगा, वो क्या होगा, play, अगर मैं played दूं, तो वो भी मुझे, lamentization से क्या हो जाएगा, उसका root word मुझे में हो जाएगा, that will be play, इसका aim, ri, जो है, वो b से replace हो हो जाएगा, तो ये होता ही यहां पर ऐसा है, ये lamentization थी, ये हमने उसका, जो इलफाज लिखा होगा, तो उसके हमने original इलफाज वो get करना है, अगर यहां पर खुशी लिखा होगा है, खुशी, और दू के लफाज में, तो इसकी lamentization root word क्या होगा, खुश, देगे, खुश, मैं तो इसकी situation को describe कर रहे है, तो ये है lamentization, अब हमने lamentization अप्लाई करना है, लामाताजेशन जो है, वो उर्दू है, क्लाइबरी में building एक data store हुआ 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 है, जिसके थरु हम उसको हमा सारे अपना data देंगे, हमें उस data के lamentization अप्लाई करके, हमें अजा output कर देगा, और व word.json करेंगे, यहां पर urdofact.config के अंदर यह जो lemma lookup table है path पहले से बना हुआ है, बिल्दिन है, ठीक है, इस path के अंदर, यह lemma lookup table जो है, इसके अंदर पहले से define है, अगर वहां पे लिखा हुआ है, आपके उसको as a input pushy देंगे, तो वहां पे define है, अगर आपके उसको pushy as a input आये, तो आप में उसको pushy output में देना हुआ है, तो हर एक इलफाज के उसमें, यहां जो है, root words define है, तो यह जो है, कहना है, lemma lookup एक function है, उसके अंदर हम टेक्स देंगे, lookup spring path जो के उसके नहीं path देंगे, एक जो के lemma lookup table है, ठीक है, और यह just आगे, जो हमें text दिया था, ठीक है, वो tokens ही है, मैं यहां के tokens कर रहा हुआ है, हम जो text दे रहे हैं भी, तो वो tokens ही है, तो यह tokens यहां के जाएंगे, यहां पे इन्सकी क्या नामा lemmatization perform होगी, और जब lemmatization यहां के perform हो जाएगी, तो उसके बाद मैंने यहां पे एक function लगया है, मैं यह कह रहा हूँ के, अगर if, जो word in word to lemma, ठीक है, अगर यह वो इलफास इसके अंदर है, ठीक है, तो मुझे वो इलफास return कर दो, otherwise, मुझे वो इलफास return कर दो, otherwise, मुझे वो इलफास return कर दो, means, एक जो root word नो वो मुझे दे दो, नहीं तो, else, मुझे actual जो मैंने तुमे इलफास दिया था न, ठीक है, वही इलफास मुझे दे तो, हां, तो यह जो होगा, यह मुझे वो return कर देगा, या तो मुझे इसके लामाटाशेशन सेंट करेगा, या तो मुझे उसका क्या ना में, वही इलफास मुझे सेंट कर , यहां यहां फिर्सर म् liegen ए फंक्षिंण क्या तो यहले यहां यहां इसमें चरहा अंपूरा शेती जाल नगा कि रर्स नगाव से ऌते कि उइसमें एपलाख क सब्सक्राइब में इसको जो टेक्स के है जो clean text का लेव पूरा column था मैंने इसको वो दिया वह यहाँ से one by one एक sentence उठाएगा एक sentence ठीक है यह sentence के tokens के पॉप है token token यह देगा उस पे processing apply करेगा limitization में और एक मैंने यहाँ पर नया column बनाए जो के है lematize text का ठीक है तो यह यहाँ पर lematize जितने भी है वो store कर दे है अब हमने preprocessing कर ली हमारी preprocessing जो है complete हो भी यहाँ पर तो जो बाकी का feature engineering है वो में हम दूसरे वीडियो में देखेंगे